हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम लोग सॉल्व करेंगे हिंदी लैंग्वेज का प्रैक्टिस सेट। पूरे 50 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोग 50 में से 18 प्रश्न सही कर लेते हैं तो आपकी हिंदी लैंग्वेज की तैयारी अच्छी है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और भी वीडियोस अगर आप लोगों को देखनी है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको सभी सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंट क्लासेस मिल जाएगी। इन क्लासेस की अगर आपको फ्री में पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है education with Sahil. वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। ओके, चलिए यहाँ पे क्लासेस का टाइमिंग आप लोग देख सकते हैं। टाइम से आप लोग क्लास को देख लिया करें। साढ़े नौ बजे हिंदी लैंग्वेज की क्लास होती है, ढाई बजे जीके प्लस करंट अफेयर की होती है, शाम साढ़े सात बजे रीजनिंग एंड सब्जेक्ट एबिलिटी की क्लास होती है। और मैं कोशिश करूंगा रीजनिंग की भी क्लासेस लाने की, यानी कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उससे भी मैं सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। और साथ ही अगर आपको B.Ed entrance exam का पूरा मटीरियल चाहिए, आप सभी को पता है कि एक महीने का समय है आपके पास तैयारी करने का। 6 जुलाई को आपका ऑफलाइन एग्जाम होगा। तो अगर अभी तक आप लोग तैयारी नहीं की है तो आप लोग ये क्रैश कोर्स को परचेज करके बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। इसमें आपको Hindi, GK, reasoning, subject ability के 5000 से ज़्यादा इसमें आपको टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ये सभी वर्गों के लिए क्रैश कोर्स है। इसमें आपको टेन ईयर के प्रीवियस पेपर्स भी देखने को मिलेंगे। चार सौ नब्बे पेज की ये पीडीएफ है, निचोड़ नोट्स हैं। इसमें वही क्वेश्चंस लगाए गए हैं जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। पिछली बार भी कई स्टूडेंट परचेज करके क्रैश कोर्स को जो है वो लोग गवर्नमेंट कॉलेज में अपना एडमिशन लिए थे। तो इस बार भी हज़ारों स्टूडेंट परचेज कर चुके हैं, तो आप लोग भी परचेज कर लीजिए। मात्र एक सौ उनचास रुपये इसका रेट रखा गया है। अब समय आपके पास ज़्यादा नहीं है तो परचेज करके बेहतरीन स्टडी अपनी स्टार्ट कर दीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस लिंक पे जब जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो उसमें नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद एक सौ उनचास का जैसे ही आपका पेमेंट होगा, पीडीएफ डाउनलोड का ऑप्शन है, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। कुछ डाउट्स वगैरह हो तो कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, बिहारी किस काल के कवि थे? इस क्वेश्चन में स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा, बिहारी जो है किस काल के कवि थे। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बिहारी किस काल के कवि थे? रीति काल के कवि थे। ऑप्शन इसका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, किसकी जो है पंक्तियाँ हैं? ये भी बहुत ही अच्छा प्रश्न है। हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चलें, यह किसकी पंक्ति है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में फटाफट बताने का प्रयास करेंगे। अगर आपको आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, किसकी पंक्ति है? ये पंक्ति है भगवती चरण वर्मा की। ऑप्शन इसका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर, उपरोक्त पंक्तियां किसकी है? ऑप्शन देख सकते हैं, फिर आप लोग बताइए यह पंक्ति किसकी है। वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर, उपरोक्त पंक्तियां किसकी हैं? 53 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है और जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं फटाफट वीडियो को लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे। लाइक करने से कुछ नहीं, थोड़ा मोटिवेट होता हूं और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए मैं लाता रहूंगा ऐसे ही, ठीक है। और कल हो सकेगा तो मतलब टॉपिक वाइज ही क्लास होगी मॉर्निंग में।
हिंदी की जो चार पांच टॉपिक्स बचे हुए हैं उनको भी कवर करा दे रहा हूँ मैं आपको। तो ये जो पंक्ति है वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर, उपरोक्त पंक्तियाँ किसकी है? यह पंक्ति है, ध्यान रखिएगा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की। ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में श्रेष्ठ कार्य करने पर दिया जाता है? जवाब देने का प्रयास करेंगे। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में श्रेष्ठ कार्य करने पर दिया जाता है? 54 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में श्रेष्ठ कार्य करने पर दिया जाता है? तो यह जो दिया जाता है साहित्य के क्षेत्र में जो है श्रेष्ठ कार्य करने के लिए दिया जाता है ज्ञानपीठ पुरस्कार। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, निम्न में से सकर्मक क्रिया है कौन सी बताइए। इसमें यहाँ पे हंसना है, पढ़ना है, सोना है, रोना है, तो इसमें सकर्मक क्रिया कौन सी है आपको बताना है। 55 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। सकर्मक क्रिया है इसमें पढ़ना, ठीक है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 50 में से आपके जितने भी प्रश्न सही हुआ करें तो लास्ट में आप लोग अपना नाम और स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताया करें, ठीक है। और बीएड 2022 में करना है बेहतरीन अंकों के साथ, अगर आपको बीएड में एडमिशन लेना है तो बस आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। जो भी यूपी बीएड की अपडेट आएगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए, ज्ञा को जो है वर्णमाला में माना जाता है क्या? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। 56 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? और बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है ये, स्टार लगा लीजिएगा, डबल स्टार लगा लीजिएगा इस प्रश्न में। अभी और कुछ मैं पॉइंट्स बताता हूँ, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। ज्ञा को वर्णमाला में माना जाता है क्या? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। ज्ञा को वर्णमाला में माना जाता है, ज्ञा को वर्णमाला में माना जाता है संयुक्त व्यंजन माना जाता है। ऑप्शन इसका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चार संयुक्त व्यंजन होते हैं, एक तो आपका ये ज्ञा हो गया, ठीक है, एक आपका जो है त्रा हो गया ये, ठीक है, एक छा हो गया ये, और एक आपका ये स्रा हो गया, ठीक है, स्रा हो गया, ठीक है। तो ये चारों याद हो गए। चलिए, कवि शब्द में संज्ञा है कौन सी? कवि शब्द में संज्ञा है कौन सी? कवि शब्द में बताइए कौन सी संज्ञा है? 57 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? कवि शब्द में संज्ञा है कौन सी? तो कवि शब्द में जो संज्ञा है वो है जातिवाचक संज्ञा। ऑप्शन इसका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। टा वर्ग में किस प्रकार का व्यंजन है, यानी कि टा का जो उच्चारण स्थान है वो किससे होता है ये आपको बताना है। 58 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। टा वर्ग में किस प्रकार का व्यंजन है? तो टा का जो उच्चारण स्थान होता है वो होता है मूर्धन्य से होता है। ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। टा वर्ग में जितने भी आते हैं, ठीक है, ठा हो गया, ठीक है। उसी तरह जैसे अगर का वर्ग का पूछ ले तो का वर्ग का पूछ ले कि का वर्ग का उच्चारण स्थान किससे होता है, तो कंठ से होता है, ठीक है। का वर्ग का उच्चारण स्थान किससे होता है? कंठ से। उसके बाद जैसे चा वर्ग का पूछ ले तो तालु से होता है, ठीक है। टा का आपका मूर्धन हो गया। ता का पूछ ले ता तकली जो होता है उसका उच्चारण स्थान दंत से होता है, और पा वर्ग का उच्चारण स्थान ओष्ठ से होता है, ठीक है। चलिए, मनोरथ का संधि विच्छेद क्या होगा? मनोरथ का संधि विच्छेद क्या होगा? बहुत ही अच्छा प्रश्न है।
मनोरथ का संधि विच्छेद क्या होगा? 59 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। मनोरथ का संधि विच्छेद क्या होगा? मनोरथ का संधि विच्छेद क्या होगा? 59 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? मनः धन रथ हो जाएगा मनोरथ का संधि विच्छेद। आप लोग बताइए मनोरथ में कौन सी संधि है? जवाब देने का प्रयास करेंगे, बहुत ही सरल प्रश्न है। विद्यार्थी स्टार लगा लीजिएगा, बहुत ये क्वेश्चन पूछा जाता है। विद्यार्थी में जो है कौन सी संधि है, मतलब किस संधि का उदाहरण है? विद्याधन अर्थी इसका विग्रह होता है। तो विद्यार्थी जो है उदाहरण है किस संधि का? दीर्घ स्वर संधि का जो है उदाहरण है विद्यार्थी। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए जगन्नाथ किस संधि का उदाहरण है? जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। जगन्नाथ किस संधि का उदाहरण है? सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे। 2022 में बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको बीएड करना है तो आगे भी आपको टेट सी टेट की जो है क्लासेस इसी चैनल से मिलेंगी। फर्स्ट अटैम्प्ट में कैसे क्लियर किया जाता है एग्जाम्स को, वो ट्रिक्स आपको मैं बताऊंगा। मात्र 15 से 20 दिन में पढ़कर आप लोग सी टेट एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं, जैसे मैं दोनों एग्जाम्स को क्वालिफाई किया हूं, यूपी टेट सी टेट। तो जुड़े रहें इस चैनल से, आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी बीएड की अपडेट्स रहेंगी, टीचिंग से की मतलब कोई भी अपडेट रहेंगी, वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। जगन्नाथ किस संधि का उदाहरण है? व्यंजन संधि का उदाहरण है। ऑप्शन इसका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगी। चलिए चिन्ह, मैंने आपको बताया था कि चिन्ह से जरूर क्वेश्चन आते हैं। चिन्ह बताइए, योजक चिन्ह कौन सा है इसमें? 62 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। और चिन्ह वाली क्लास हो गई है तो इसमें ये वाला आपका जो है योजक चिन्ह है। आप लोग बताइए ये किसका चिन्ह है, ये किसका चिन्ह है, ये किस, किसका चिन्ह है, तीनों को बताइए आप लोग। चलिए छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में। लाघव चिन्ह का प्रयोग होता है किसके लिए? लाघव चिन्ह का जो प्रयोग होता है वो किसके लिए होता है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। लाघव चिन्ह का प्रयोग जो है किसके लिए होता है? लाघव चिन्ह कौन सा होता है? ये होता है, जीरो की तरह होता है, ठीक है, ब्रैकेट में मान सकते हैं। तो लाघव चिन्ह का जो प्रयोग होता है my dear friends, वो बड़े अंश का संक्षिप्त रूप लिखने के लिए होता है। ऑप्शन इसका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में से किससे में जो है अव्ययी भाव समास नहीं है? किसमें जो है अव्ययी भाव समास नहीं है? जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का अगर आप लोगों को ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। तो इसमें देखिए यथा समय यहाँ पे लिखा है, तो इसमें अव्ययी भाव समास है, आजीवन में है, प्रतिदिन में है। यहाँ पे नवरत्न में आपका जो है अव्ययी भाव समास नहीं है। अच्छा, इसमें कौन सा समास है? नवरत्न में द्विगु समास है, ठीक है। चलिए देश रक्षा शब्द जो है किसका उदाहरण है? देश रक्षा शब्द जो है किसका उदाहरण है, किस समास का उदाहरण है? तत्पुरुष का या द्विगु का या बहुव्रीहि का या कर्मधारय का? 65 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। देश रक्षा शब्द जो है किस समास का उदाहरण है?
सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो देश रक्षा शब्द में जो समास है वो है तत्पुरुष समास है, ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देश रक्षा शब्द जो है तत्पुरुष का उदाहरण है, ठीक है। चलिए, अभिलाषा का पर्यायवाची क्या है? अभिलाषा का पर्यायवाची बताइए। 66 का राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे सभी लोग। अभिलाषा का पर्यायवाची है, इसकी फ्री पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। 66 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। अभिलाषा का पर्यायवाची है, तो अभिलाषा का पर्यायवाची है मनोरथ। क्या है? मनोरथ। ऑप्शन इसका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अभी मनोरथ में संधि पूछा था ना, तो विसर्ग संधि जितने भी लोग जवाब दिए हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए, ईर्ष्या का पर्यायवाची नहीं है कौन सा? ईर्ष्या का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? जवाब देने का प्रयास करेंगे। 67 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ईर्ष्या का पर्यायवाची नहीं है, तो ईर्ष्या का पर्यायवाची इसमें रसाल नहीं है, ठीक है, रसाल नहीं है, तो ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। शगुन का विलोम बताइए, शगुन का विलोम क्या है? जवाब देने का प्रयास करेंगे। शगुन का विलोम शब्द बताइए सभी लोग। 68 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। शगुन का विलोम क्या हो जाएगा? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। शगुन का विलोम है आपका निर्गुण, ऑप्शन इसका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, जो पसीने से उत्पन्न हो वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनिए। जो पसीने से उत्पन्न हो वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनिए। 69 का राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे। जो पसीने से उत्पन्न हो वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनिए। स्वेदज हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? स्वेदज हो जाएगा, तो ऑप्शन इसका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, जन्म लेना और मरना वाक्यांश के लिए शब्द चुनिए। जन्म लेना और मरना वाक्यांश के लिए शब्द चुनिए। जन्म लेना और मरना वाक्यांश के लिए जो सही शब्द है आवागमन, ठीक है। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, वणिक का तद्भव रूप बताइए। वणिक का तद्भव रूप बताइए क्या हो जाएगा? वणिक का तद्भव रूप क्या हो जाएगा? 71 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। ईमानदारी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को शेयर कर देंगे ताकि सभी लोगों को हेल्प मिल सके। वणिक का तद्भव रूप क्या हो जाएगा? बनिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बनिया हो जाएगा, तो ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, कूची का जो है तत्सम रूप क्या है? कूची का जो है तत्सम रूप क्या है? 72 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। कूची का तत्सम रूप क्या है? अच्छा प्रश्न है और सेम टू सेम इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं। जिस तरह अभी मैं प्रैक्टिस सेट सॉल्व करवा रहा हूँ, सेम टू सेम इसी तरह का पेपर आएगा आपका। तो कूची का तत्सम रूप क्या है? कूर्चिका है। क्या है? कूर्चिका। ऑप्शन इसका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सा शब्द जो है प्रत्यय से नहीं बना है? कौन सा शब्द प्रत्यय से नहीं बना है? 73 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। कौन सा शब्द प्रत्यय से नहीं बना है? तो इसमें बहुत नहीं बना है प्रत्यय से, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बाकी मृदुल, निगल, नवल ये सब प्रत्यय से बने हैं। चलिए, गवैया किस प्रत्यय का शुद्ध रूप है?
गवैया जो है किस प्रत्यय का शुद्ध रूप है? आगे क्वालिटी सही है पीडीएफ की, एक दो क्वेश्चंस गड़बड़ हो गया है। तो गवैया किस प्रत्यय का शुद्ध रूप है? मैं आपको बता दूं 74 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? कृतवाच का जो है शुद्ध रूप है, ठीक है। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नीचे के शब्द के समानार्थक शब्द में से जो गलत है उसका चयन करें। अंबर का समानार्थक शब्द कौन सा नहीं है आपको बताना है। अंबर का सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। अंबर का समानार्थक शब्द कौन सा नहीं है? तो इसमें मैं आपको बता दूं आकाश है, वस्त्र है, कपास है। गोद आपका जो है अंबर का समानार्थक शब्द नहीं है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। छिहत्तर से अठहत्तर तक में आपको मुहावरों का सही अर्थ बताना है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है घर का भेदी लंका ढावे, घर का भेदी लंका ढावे, इस मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? 76 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। घर का भेदी लंका ढावे मुहावरे का सही अर्थ क्या है कि विश्वासघाती मित्र हानिकारक होता है। ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा, इसका अर्थ क्या हो जाएगा? एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा। जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा, तो इसका जो सही अर्थ हो जाएगा दोहरा दुर्गुण। ऑप्शन इसका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को चलते हैं। गढ़े मुर्दे उखाड़ना का क्या होता है? गढ़े मुर्दे उखाड़ना का अर्थ क्या होता है? अतीत को उद्घाटित करना। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए उन्यासी से इक्यासी तक में इसमें आपको जो काले से मतलब छपे हुए अक्षर हैं, जैसे यहाँ पे ये काव्यत्री लिखा हुआ है, मैं बार बार आपको बताता हूँ, एक काव्यत्री हो गया, एक श्रृंगार हो गया, ये बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए महादेवी वर्मा छायावादी युग की क्या थी? काव्यत्री थी। इधर आपको ध्यान नहीं देना, केवल काले में जो ये छपा हुआ है ये, तो इसमें आपको काव्यत्री का शुद्ध रूप बताना है। तो ये शुद्ध रूप भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये जो है कवि का जो स्त्रीलिंग होता है कवयित्री, ये बिल्कुल शुद्ध रूप है। तो 79 का जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, सजल की दसवीं की परीक्षा है, परीक्षा सभी को पता होगा, इतनी परीक्षा दे चुके हैं, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। परीक्षा का शुद्ध रूप ये है आपका, तो ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। महंत जी को अध्यात्म का अच्छा ज्ञान है, अध्यात्म बताइए, ये अशुद्ध है आपका, ये अशुद्ध है आपका, ये अशुद्ध है, अध्यात्म इस तरह लिखा जाता है, ठीक है, यह पे शुद्ध रूप है, ठीक है। चलिए, दिए गए प्रश्नों के चार विकल्पों में से सही वाक्य का चयन करें आप लोग। दिए गए विकल्पों के जो है चार विकल्पों में से सही वाक्य का चयन करें। 82 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सूर्य पूर्व पर उगता है, सूर्य पूर्व दिशा पर उगता है, पूर्व दिशा पर सूर्य उगता है, सूर्य पूर्व दिशा में उगता है। तो ये वाला जो आपका वाक्य है ये सही वाक्य है बिल्कुल, चारों वाक्यों में से ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, सर्वाधिक प्राचीन संप्रदाय कौन सा है? सर्वाधिक प्राचीन संप्रदाय कौन सा है? सर्वाधिक प्राचीन संप्रदाय कौन सा है? 83 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो सर्वाधिक प्राचीन संप्रदाय है आपका रस है। क्या है? रस। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दोहा के विषम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? दोहा के विषम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? 84 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। दोहा के विषम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो होती हैं तेरह। कितनी मात्राएं होती हैं? तेरह मात्राएं होती हैं। ऑप्शन इसका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए, कबीरा सोई पीर है, जे जाने पर पीर, जे पर पीर ना जनई सो काफिर बेपीर। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? 85 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इस पंक्ति में आपका जो अलंकार है वो है यमक अलंकार। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए, जहां एक शब्द अथवा शब्द समूह का एक से अधिक बार प्रयोग हो किंतु उसका अर्थ प्रत्येक बार भिन्न हो, वहां कौन सा अलंकार होता है? तो वहां पे जो आपका अलंकार होता है, कौन सा अलंकार होता है? अनुप्रास, रूपक, उपमा, यमक। तो वहाँ पे अलंकार होता है यमक अलंकार। ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। रस, छंद, अलंकार और संधि की क्लास होना बाकी है, ये क्लास बहुत ही जल्द हो जाएगी। ठीक है, जहां वर्णों की आवृत्ति होती है वहां कौन सा अलंकार होता है? छाप लीजिएगा, नहीं तो टॉपिक वाइज क्लास में ये क्वेश्चंस करवाऊंगा, आप लोग नोट कर लीजिएगा। जहां वर्णों की आवृत्ति होती है वहां पे कौन सा अलंकार होता है? तो वहां पे जो अलंकार होता है अनुप्रास अलंकार होता है। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पूरा उदाहरण के साथ आपको मैं समझाऊंगा। ठीक है, चलिए अट्ठासी से छियानवे, देखिए गद्यांश के हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, गद्यांश के, और कैसे किया जाता है? सबसे पहले जैसे गद्यांश दे दिया गया है तो आप लोग प्रश्नों को पढ़ा करें, प्रश्नों को सबसे पहले प्रश्नों को पढ़ें, गद्यांश को आपको नहीं पढ़ना है। देखिए प्रश्न यहाँ पे पूछ क्या रहा है, गलत जवाब को रोचक क्यों कहा गया है? यहाँ पे प्रश्न पूछ रहा है गलत जवाब को रोचक क्यों कहा गया है। अब आपको जो है गद्यांश को पढ़ना है। ठीक है, जैसे ही आप लोग गद्यांश पढ़ेंगे, प्रश्न आपको पता है कि गलत जवाब को रोचक क्यों कहा गया है, और इसकी मैं आपको जो है पीडीएफ सेंड कर दूंगा टेलीग्राम पे, तो आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। आंसर आपको बहुत ही सरल है, गद्यांश आप लोग ढूंढ लेंगे। ठीक है, मैं आंसर बता दे रहा हूँ। गलत जवाब को रोचक इसलिए इस गद्यांश में कहा गया है क्योंकि गलत जवाब प्रश्नकर्ता को सोचने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए, लेखक ने अपने और अपने विद्यार्थियों के गलत जवाब से क्या सीखा? 89 का जवाब देंगे। लेखक ने अपने और अपने विद्यार्थियों के गलत जवाब से क्या सीखा? तो वो सीखे हैं क्या? लोगों के सोचने के तरीके अलग अलग। ऑप्शन इसका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, मतलब अलग अलग होते हैं लोगों के सोचने के तरीके। चलिए, कला संकाय के छात्रों को विज्ञान की परीक्षाएं उतनी रोमांचक नहीं लगती थी क्योंकि, क्यों नहीं लगती थी ये आपको बताना है, कारण क्या था?
90 के जवाब देने का प्रयास करेंगे। कला संकाय के छात्रों को विज्ञान की परीक्षाएं उतनी रोमांचक नहीं लगती थी क्योंकि जो है विज्ञान की परीक्षाएं अनुमान लगाने का अवसर नहीं देती क्योंकि उसके जवाब तयशुदा हैं। तो ऑप्शन इसका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुच्छेद के आधार पर इनमें से कौन सा कथन गलत है? अच्छे से पढ़िए फिर आप लोग बताइए कि अनुच्छेद के आधार पर इनमें से कौन सा कथन गलत है। गलत जवाब बच्चों के दिमाग में चल रही चिंतन प्रक्रिया को उजागर करने की कोशिश करते हैं, यह आपका मतलब गलत है। गलत उत्तर से दिमाग में कश्मकश होने लगती है, ये आपका मतलब सही है। भौतिक विज्ञान के शिक्षक बच्चों से सही जवाब चाहते थे, बिल्कुल सही है। भौतिक विज्ञान के शिक्षक सही उत्तर के लिए बहुत मेहनत करते थे, ये भी सही है। तो इसमें देखिए अनुच्छेद के आधार पर हम अगर हम देखें तो इसमें जो पहला वाला जो कथन है वो आपका गलत कथन है, ठीक है। चलिए, गलत जवाब का क्या कारण नहीं हो सकता, 92 को जवाब देने का प्रयास करेंगे। गलत जवाब का क्या कारण नहीं हो सकता, तो गलत जवाब का क्या कारण नहीं हो सकता है? तर्क का अभाव और तथ्यों की सही उपलब्धि, ये जो है गलत जवाब का कारण नहीं हो सकता है। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पाठ में मुख्य रूप से यह कहा गया है कि क्या होंगे बच्चे, पाठ में मुख्य रूप से यह कहा गया है कि बच्चे, 93 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग कि पाठ में मुख्य रूप से यह कहा गया है कि गलत जवाब यह बताता है कि बच्चे दिमाग में जो है, बच्चे के दिमाग में जो है क्या चल रहा है। तो 93 का ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पाठ में मुख्य रूप से यह कहा गया है कि गलत जवाब यह बताता है कि बच्चे के दिमाग में क्या चल रहा है। चलिए, विज्ञान में एक प्रत्यय लगाने से इसका कौन सा शब्द बनेगा? अगर हम विज्ञान में एक प्रत्यय लगा देते हैं तो कौन सा शब्द बनेगा? 94 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, वैज्ञानिक बन जाएगा। क्या बन जाएगा? वैज्ञानिक, एक प्रत्यय लगा देंगे विज्ञान में। तो परीक्षा प्रश्न गलती शब्द के बहुवचन रूप हैं। परीक्षा प्रश्न गलती शब्द के बहुवचन रूप क्या क्या हैं? इन तीनों को आपको बहुवचन बताना है किसमें है। 95 को जवाब देने का प्रयास करेंगे, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो परीक्षा का बहुवचन परीक्षाएं होता है, प्रश्न का प्रश्न ही होता है, गलती का गलतियां होती हैं, तो ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, अपनी खुद की ओर अपने विद्यार्थियों डॉट डॉट वाक्य में रेखांकित सर्वनाम है, कौन सा सर्वनाम है? 96 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। अपनी खुद की और अपने विद्यार्थियों डॉट डॉट वाक्य में रेखांकित सर्वनाम है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, समाचार पत्र एवं पत्रिकाएं किसके साधन हैं? समाचार पत्र एवं पत्रिकाएं किसके साधन हैं? तो ये जो है ज्ञानवर्धक के हैं, बौद्धिक तुष्टि के, मनोरंजक के, यानी कि ये सभी के जो है साधन हैं समाचार पत्र एवं पत्रिकाएं। तो ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए वीडियो को लाइक कर देंगे जितने बिल्कुल क्लास को देख रहे हैं। चलिए, संबोधन के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है?
संबोधन के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो संबोधन के लिए महोदय शब्द का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बैताल पचीसी रचना है किसकी? आप सभी को पता है कि हर क्लास में एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछा करता हूं और उसका जवाब आप लोग बताते भी हैं, तो इस क्वेश्चन को आप लोग जवाब दीजिएगा, बैताल पचीसी रचना किसकी है। ठीक है, चलिए रानी केतकी की कहानी डबल स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। हर क्लास में रिकॉर्ड है मेरा कि हर क्लास में बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न मैं देखे जाता हूँ। जैसे ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में रिपीट होता है, ये कहानी बहुत पूछी जाती है रानी केतकी की कहानी, तो इसके रचनाकार हैं इंसा खान। ठीक है, ऑप्शन इसका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और ये क्वेश्चन मैं पोस्ट भी किया था आज, तो इंसा अल्लाह खान अगर आप लोग टिक किए हैं, वोट किए हैं, तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। ठीक है, सो फ्रेंड्स ये थे आपके हिंदी लैंग्वेज के टॉप 50 क्वेश्चंस। इन 50 क्वेश्चंस में से आपके जितने भी क्वेश्चंस करेक्ट हुए हों तो आप लोग अपना नाम स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर देगा और ऐसी वीडियोस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाएँ। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। कुछ डाउट्स वगैरह तो कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। उसमें डाउट अगर आपका क्लियर नहीं हो रहा तो आप लोग इंस्टा पे डीएम कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। Thank you so much.